प्यारे बच्चों, मैं आपका अपना आशीष अग्रवाल आपका स्वागत करता हूं विद्या क्लासेस में। बच्चों आज हम लेक्चर नंबर टू ले रहे हैं चैप्टर नंबर तीन का विद्युत धारा में। ठीक है बच्चों, आपके याद होगा लेक्चर नंबर वन में हमने विद्युत धारा के बारे में पढ़ा था कि विद्युत धारा क्या होती है। ठीक है, आई बराबर आपको बताया गया था क्यू अपॉन टी होता है। ठीक है, उसके बाद आपको बताया गया था वहां पर कि आपका <coughs> अपवाह वेग क्या होता है। ठीक है, अपवाह वेग और धारा में क्या संबंध था, गतिशीलता क्या थी। ठीक है, तो आज हमारा जो चलने वाला टॉपिक है बच्चों, इसमें हमारा आज का पहला टॉपिक जाएगा ओम का नियम। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका ये ओम का नियम। ठीक है, आपने बच्चों वैसे तो ये टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, ओम का नियम क्या बताता है कि यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं, यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप हो गया उसका, ठीक है, उसका लंबाई हो गई, ठीक है, यदि किसी तार की भौतिक अवस्था ताप बदलना, ठीक है, उसमें विकृति उत्पन्न करवाना, यदि ये अवस्थाओं को परिवर्तित ना किया जाए तो उस चालक तार के सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। मतलब क्या है हमारे इस नियम के अनुसार कि यदि किसी चालक तार में उसके सिरों के बीच में विभवांतर अप्लाई किया जाता है, विभवांतर लगाया जाता है, और यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्था है, ताप हो गया, दाब हो गया, आयतन हो गया, ये अवस्था ना बदलें तो उस केस में उसके सिरों पर लगाया गया विभवांतर वी उसमें प्रवाहित धारा आई के समानुपाती होता है। ठीक है, अब इसको हटाने के लिए कांस्टेंट डाला जाता है यहाँ पे, तो उसको हटाने के लिए जैसे हम कोई कांस्टेंट डालते हैं उसको आर लिखते हैं। ठीक है, और यहाँ बता देते हैं कि जहां पर आपका ये वाला जो आर होगा, ठीक है, ये जो आर होता है बच्चों आपका, ये एक एक नियतांक नियतांक होगा। ठीक है, जिसे जिसे क्या कहते हैं बच्चों, जिसे चालक जिसे चालक तार का प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, जिसे किसी चालक तार का प्रतिरोध कहते हैं, आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। ठीक है, टेंथ क्लास में। तो यहाँ पे अगर देखते हैं कि जो प्रतिरोध निकल के आपका आता है, जिसको हम यहाँ पे वैद्युत प्रतिरोध कह सकते हैं, वैद्युत प्रतिरोध, ठीक है, तो R बराबर आपका निकल के आ जाता है V अपॉन में I निकल के आ जाएगा। ठीक है, R बराबर आपका आ जाएगा V अपॉन I। ठीक, तो यहां से इसका मात्रक अगर निकालते हैं बच्चों, तो मात्रक क्या निकल के आएगा, इसका मात्रक निकल के आ जाएगा वोल्ट पर एम्पियर। ठीक है, वोल्ट पर एम्पियर निकल के आ जाएगा।
ठीक, तो बात समझ में आ रही है आपके, वोल्ट पर एम्पेयर, या सीधा सीधा इसको पढ़ लेते हैं बच्चों ओम, या इसका सीधा मात्रक बन जाता है आपका ओम, जिसका सिंबल होता है इस तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट करवा देंगे। ठीक है, अब इसकी वीमा, इसकी वीमा बहुत बच्चों इंपॉर्टेंट है। वीमा के लिए देखें तो वी, वी आपका वोल्ट, विभवांतर, ठीक है, या वोल्टेज कह सकते हैं, विभव कह सकते हैं। तो इसकी जो वीमा होती है बच्चों आपको याद होगा M L two T minus K three A minus K one होती है, ठीक है, और अपॉन में एम्पियर, तो एम्पियर के लिए आ जाएगा, और जब भी ऊपर जाएगा तो वैल्यू क्या बन जाएगी इसकी, वीमा क्या बन जाएगी, M L two T minus K three A minus K two, ठीक है। तो ये बच्चों इसकी वीमा आ चुकी है। बात समझ में आ पा रही है आपके? तो ओम का नियम क्या है? ओम का नियम ये बताता है बच्चों, यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं जैसे दाब हो गया, ताप हो गया, आयतन हो गया, यदि परिवर्तित ना किए जाए तब उस केस में उस चालक तार, मान लेते हैं कि आपके पास में, मान लेते हैं आपके पास में कोई ये चालक तार है, ठीक है, ये कोई आपके पास में चालक तार है, ठीक, तो इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो जाएगा नहीं वाला। यदि इस चालक तार के सिरों के बीच में कोई विभवांतर अप्लाई हम करवा देते हैं, ठीक है, और यदि इसकी कोई भौतिक अवस्था है विभवांतर यानी कि वी अप्लाई करवा देते हैं, ठीक है, तो यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्था है, भौतिक अवस्था कौन कौन सी भौतिक अवस्था आपकी चली जाएँगी बच्चों, यहाँ पे भौतिक अवस्था जिसमें आपका चला जाएगा नंबर एक ताप, नंबर दो चला जाएगा आपका दाब, नंबर तीन चला जाएगा आपका आयतन। यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएँ ना परिवर्तित की जाएँ तो उस केस में किसी चालक तार के सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होगा, ठीक है। तो इसको हटाने के लिए यहाँ पे आर डाला जाएगा। आर को बच्चों क्या कहा जाएगा? आर को कहते एक नियतांक होगा, ठीक है, जिसे चालक तार का वैद्युत प्रतिरोध कहते हैं या प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से प्रतिरोध निकाल लिया आपने, आर बराबर आपका आ गया वी अपॉन आई, इसका मात्रा क्या बन गया, वोल्ट पर एम्पियर या ओम। इसको हम हमेशा इस तरीके से ध्यान देंगे, आप इसको इस तरीके से हम सिंबल का इस्तेमाल करेंगे बच्चों यहाँ पे, ठीक है। ओम लिखेंगे तो हिंदी में इसको या सिंबल लगा देंगे इसका। और इसकी वीमा बहुत इंपॉर्टेंट है, बात समझ में आ पा रही है आपके? कई बार बच्चों इसमें क्या होता है, एक क्वेश्चन आपका बोर्ड के एग्जाम बन जाता है इस रिलेटिव आपका कि प्रतिरोध की वीमा, प्रतिरोध की वीमा एम के एस पदों में लिखिए, ठीक है, प्रतिरोध की वीमा एम के एस पदों में लिखिए। तब उस केस में आपको क्या करना होगा, यदि आपसे सॉरी मात्रक एम के एस पद्धति में मात्रक पूछ ले आपसे, अगर आपसे पूछ ले कि एम के एस पद्धति में मात्रक बताइए इसका। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको ये देखना है, आपने इलेवेंथ क्लास से पढ़ा होगा एमकेएस पद्धति में सात मूल राशियां आपकी होती हैं, ठीक है, जैसे लंबाई हो गया, द्रव्यमान हो गया, ताप हो गया, ठीक है, वैद्युत धारा हो गया, है ना, तापमान हो गया आपका, ठीक है, और आपका ज्योति तीव्रता हो गया, ठीक है, पदार्थ की मात्रा होगी। तो सात मूल राशियां जो होती हैं उनको रिप्रेजेंट करने के लिए हम जो लेटर्स का इस्तेमाल करते हैं आपको उसको ही लिखना है। जैसे एम किसको, एम किसके लिए आता है, एम द्रव्यमान के लिए आता है, और द्रव्यमान का मात्रा क्या होता है बच्चों, किलोग्राम, तो आप लिख दीजिए किलोग्राम। एल, एल किसके लिए आता है, लंबाई के लिए, लंबाई का मात्रा क्या होता है एमकेएस पद्धति में, मीटर, ठीक है। टी किसके लिए आता है, समय, समय का मात्रा क्या होता है एमकेएस पद्धति में, सेकंड, तो आप लिख देंगे बच्चों सेकंड, ठीक है। ए, ए किसके लिए आता है, वैद्युत धारा के लिए, और धारा का मात्रा क्या होता है बच्चों, एम्पियर, ठीक है। तो यदि आपसे एमकेएस पद्धति में किसी भी भौतिक राशि का मात्रक कोई पूछ लेता है आपके बोर्ड के एग्जाम में, तो आपको क्या काम करना है, आपको उसकी विमा निकालनी नहीं, विमा में जो लेटर आ रहे होंगे एमकेएस पद्धति में आपको मात्रक को लिख लेना है। उसके बाद जो उसके ऊपर पावर लगी हुई है, जैसी प्लस की पावर प्लस में और माइनस की पावर माइनस में, आप वैसी ही पावर उसमें लगा लिख दीजिए। तो जैसे आप देखें एल पे दो पावर है तो मीटर पे दो पावर आ जाएंगी, सेकंड में माइनस की तीन पावर तो माइनस की तीन पावर चली जाएंगी, और ए पर माइनस की दो पावर तो माइनस की दो पावर चली जाएंगी। बात क्लियर हो गई। तो अब आपके पास समझ आ गई होगी। तो यहां से हम वैद्युत प्रतिरोध का मात्रक बता सकते हैं कि क्या बनेगा, वोल्ट पर एम्पियर हो गया, या ऐसे पद्धति में इसका मात्रक देख सकते हैं कि ओम हो जाएगा। लेकिन यदि आपसे एमकेएस पद्धति में कोई पूछ लेता है तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर सेकंड की पावर माइनस थ्री एम्पियर की पावर माइनस के दो, ये इसका मात्रक होगा बच्चों एमकेएस पद्धति में, और इसकी भी हो जाएगी, ठीक है। तो यहां तक बच्चों बात आपके क्लियर होगी होगी कि यदि किसी चालक तार की भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना किया जाए तब उस केस में उसके चालक तार के स्वरूप में प्रवाहित किया गया, सॉरी लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। क्लियर बात हुई बच्चों? चलिए अगर यहाँ तक बातें क्लियर हो गई हैं आपके, तो अब इससे अगला टॉपिक देखते हैं बच्चों। हमारा अगला टॉपिक क्या आ जाएगा, चलिए बच्चों, हमारा बच्चों अगला टॉपिक जाएगा आपका विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता। विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, ठीक है। इसको रिप्रेजेंट किया जाता है बच्चों रो से। ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं हमारे, और ये डेरिवेशंस भी बोर्ड के एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो ये विशिष्ट प्रतिरोधकता या प्रति विशिष्ट प्रतिरोधकता या प्रतिरोधकता, ठीक है, या तो हम कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध या हम कहते हैं प्रतिरोधकता, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, ठीक, तो देखिए क्या होगा कि यदि आपके पास में कोई चालक तार है, ठीक है, यदि आपके पास में कोई चालक तार है जिसके सिरों का क्षेत्रफल कितना होगा बच्चों, कैपिटल ए होगा, ठीक है। अब उस चालक तार की लंबाई मान लेते हैं कि यदि स्मॉल एल है, ठीक, और यदि इस चालक तार को, यदि इस चालक तार को किसी वैद्युत स्रोत से जोड़ा जाता है, यानी कि इसके सिरों पर कोई विभवांतर लगा दिया जाता है, ठीक है, तो अब उस केस में माइनस प्लस से यहाँ पे current फ्लो होने लगेगा, यानी कि जो उसके अंदर के इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, वो गति करने लगेंगे अपवाह वेग से, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपके? विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता क्या होगी कि माना हमारे पास में कोई चालक तार होगा जिसकी लंबाई एल होगी, जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए होगा, ठीक है, बात क्लियर हो पाई। यदि उसके सिरों पर कोई विभवांतर वी लगा देते हैं, ये विभवांतर वी लग जाएगा ना कि जो आपने सेल लगाया है ये कितने वोल्ट का है, ये दो वोल्ट का है, छह वोल्ट का है या बारह वोल्ट का बैटरी है आपकी, कितने वोल्ट का है, लिखते हैं ना कि इतने वोल्ट का होगा। सपोज आपसे बोला कि ये बारह वोल्ट की बैटरी होगी, तो उसके मतलब होगा कि इसके सिरों के बीच में लगाया गया विभवांतर हमारा बारह वोल्ट का हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे समझ सकते हैं इसको, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि जैसे कोई विभवांतर लगाया जाता है तो किसी भी बिंदु पर, चालक तार के किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर प्रवाहित होने वाली धारा, धारा जाएगी ना, धारा कैसे जाएगी बच्चों आपकी, धारा कैसे जाएगी? जैसा आप देख पा रहे होंगे कि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह के विपरीत धारा बहती है, जो कि इलेक्ट्रॉन्स आपके ऐसे जा रहे होंगे, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि किसी बिंदु पर जो धारा जा रही होगी वो वो आपकी ऐसे जा रही होगी, ठीक है। मतलब अगर मैं पॉइंट यहाँ पर मान लूं कि ये वाला एक्स होगा, ये वाला वाई होगा, तो एक्स से वाई की तरफ जा रही होगी धारा, ठीक है। तो अभी विशिष्ट प्रतिरोध क्या होगा कि जब हम किसी चालक तार के सिरों के सिरों पर कोई विभवांतर लगाते हैं तो चालक तार के किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, चूंकि इससे एक हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आ जाएगा आपको यहाँ पर, E बराबर V अपॉन एल चला जाएगा, चूंकि विभवांतर V लगा, लंबाई इसकी L हो जाएगी, ठीक है। दूसरा धारा घनत्व होता है आपका I अपॉन ए, चूंकि अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आपका A होगा, धारा बह रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब भी किसी चालक तार के सिरों पर विभवांतर लगाते हैं तो चालक तार के किसी बिंदु से गुजरने वाला वैद्युत क्षेत्र और धारा घनत्व, धारा घनत्व के अनुपात को, के अनुपात को, के अनुपात को क्या बोलते हैं बच्चों, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, किसको, ई अपॉन जे। बात समझ में आ पाई आपके? इसे क्वेश्चन नंबर यहाँ पर एक मान के चल लेंगे। यहाँ पर रो बराबर आपका जाएगा ई अपॉन जे। ई क्या होगा यहाँ पर, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, जे क्या होगा यहाँ पर आपका धारा घनत्व होगा, ई वैद्युत क्षेत्र, जे आपका धारा घनत्व, ठीक है। और आप जानते हैं जैसे भी मैंने आपको समझाया यहाँ पर कि यदि चालक तार है, उसकी लंबाई एल है, अनुप्रस्थ काट का एरिया ए है, उसके सिरों पर विभवांतर वी लगाया गया है, तो अब यहाँ पर हम यहाँ पर कह सकते हैं बच्चों आपसे कि जो ई होगा, अभी आपको समझाया कि उसकी वैल्यू वी अपॉन एल हो जाएगी और जो यहाँ पर जे होगा उसकी वैल्यू आई अपॉन में ए हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद में आई ई और जे की वैल्यू जो है आपकी ये वाली, इन दोनों वैल्यू को कहां रखा जाएगा, समीकरण एक में रखा जाएगा। ठीक है, जैसे ही समीकरण नंबर एक में रखते हैं वैल्यू को, तो देखिए क्या बन जाएगा, रो बराबर आपका आ जाएगा वी अपॉन में एल इंटू में जे की वैल्यू जब रखी जाएगी तो ये वैल्यू उल्टी हो जाएगी, यानी कि ए चला जाएगा ऊपर और आई आ जाएगा नीचे। ठीक है, अब यहां पर देखिए क्या करना होगा आपको, आई और वी को एक आपको एक साथ लेके चलना पड़ेगा। तो जैसे आई और वी को एक साथ लेके चलेंगे आप तो आपका क्या बन जाएगा, रो बराबर वी अपॉन आई इंटू में ए अपॉन में एल आ जाएगा। ठीक है, और जस्ट अभी आप पढ़े हैं यहां पर, जस्ट अभी आप यहां पर पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं आप यहां पर, कि आपको बताया गया वी अपॉन आई होता है आपका आर, वी अपॉन आई आपका क्या होता है, आर होता है। ठीक है, वी अपॉन आई आपका आर होता है। तो हम इसके जगह क्या रख देंगे बच्चों, हम इसके जगह रख के चल लेंगे यहाँ पे R into A upon L. तो ये आपका मेन फॉर्मूला एक तरीके से आ चुका है। ठीक है, ये आपका विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का एक फॉर्मूला आपका यहाँ पर निकल के आ चुका है। क्लियर बात हुई यहाँ तक आपको? चलिए, अगर यहाँ तक बात आपको समझ में आ जाती है, अगर यहाँ तक बात आपको समझ में आ जाती है तो कई बार क्वेश्चंस आया गया है, आया हुआ है कि विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा आपको प्रतिरोध के पदों में बतानी है। ठीक है, विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा तो कैसे बताया जाएगा, हम यहां पर कह सकते हैं बच्चों, यदि पहले तो इसका बताइए कि हम यहाँ पर मात्रक क्या बनेगा। सबसे पहले अगर यहाँ पर मात्रक देख लेते हैं तो ये मात्रक जाएगा, आर का मात्रक जाएगा ओम और ए का मात्रक जाएगा मीटर स्क्वायर, लंबाई का मात्रक मीटर, एक मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका मात्रक बचेगा ओम मीटर, उसका सिंबल हो जाएगा ओम मीटर। ठीक है, यहां तक ये बात क्लियर हो गई है। अब इसके बाद इसकी विमा देख लीजिए, इसकी विमा क्या बन जाएगी आपकी, विमा ओम की विमा जस्ट अभी निकाली थी हमने यहाँ पे, क्या आई थी निकल के, देखिए एम एल टू टी की माइनस थ्री ए माइनस टू। ठीक है, तो ये वाली विमा हम यहाँ पे रख के चलेंगे। ठीक है, तो देखिए विमा कितनी बन जाएगी आपकी, एम एल कितनी आई थी टू, टी की पावर माइनस के थ्री और ए की पावर माइनस के टू, ये होगी ओम की। मीटर के लिए एल और चला जाएगा। अब देखिए फिर सॉल्व करेंगे कितना बन जाएगा, M L three T minus के थ्री ए माइनस के टू। यहां पर इसकी ये वीमा आ चुकी है। किसकी वीमा होगी बच्चों, ये ये विमा होगी आपकी विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की आपकी विमा हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक बात आपकी क्लियर हो गई होगी। चलिए, अगर यहाँ तक ये बात क्लियर हो गई है तो इसके बाद में आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? यहाँ से देखिए, यदि आप यहाँ पर ए को मान लेते एक मीटर स्क्वायर एरिया होगा और एल को मान ले कि एक मीटर होगा आपका कोई चालक तार, तो जैसे इस वैल्यू को यहाँ रखा जाएगा तो आपका बन जाएगा रो बराबर आर बन जाएगा। तो यहाँ से आपकी एक परिभाषा बन जाती है कि अर्थात किसी चालक तार का विशिष्ट प्रतिरोध, अर्थात किसी चालक तार का विशिष्ट प्रतिरोध उस प्रतिरोध के बराबर होता है जिस चालक तार की लंबाई एकांक हो और जिसका क्षेत्रफल कितना हो, एकांक हो। ठीक है, यह हम कह सकते हैं कि किसी चालक तार का विशिष्ट प्रतिरोध उस प्रतिरोध के बराबर होता है जिस चालक तार की लंबाई एकांक हो तथा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी एकांक हो। ठीक है, यहाँ तक बात आपकी क्लियर हो गई होगी। कोई डाउट आपका बच्चों यहाँ तक? अगर आपको कोई डाउट हो बच्चों किसी भी तरह का तो आप उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, उसको देखकर हम आपका उसका समाधान करेंगे। ठीक है, चलिए अब इसी से रिलेटिव आपका अगला टॉपिक चलेगा जिसको हम यहाँ पर कहते हैं विशिष्ट चालकता या चालकता। ठीक है, तो देखिए उसे, हमारा अगला टॉपिक क्या हेडिंग होगा आपका, विशिष्ट चालकता या चालकता। विशिष्ट विशिष्ट चालकता। ठीक है, इसको बच्चों रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से। क्या होता है ये? विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। बहुत आसान परिभाषा इसकी, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। ठीक है, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। परिभाषा याद हो गई होगी बच्चों आपके, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। इसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं? सिग्मा से। तो सिग्मा बराबर आपका चला जाएगा वन अपॉन रो चला जाएगा। ठीक है, तो जो मात्रक आपका निकल कर आया था विशिष्ट प्रतिरोध का उसको उल्टा कर देंगे, तो यहाँ पे इसका मात्रक बन जाएगा बच्चों आपका, क्या मात्रक बन जाएगा? ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। विमा इसकी उल्टी हो जाएगी। ठीक है, विमा कैसे हो जाएगी इसकी? उल्टी विमा हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? जैसे भी आप देख पाए होंगे यहाँ पे आपकी विमा निकल कर आई थी ये वाली M L three T minus three A minus two, तो जो पावर प्लस की है वो माइनस की हो जाएँगी, जो माइनस की है वो पावर आपकी प्लस की हो जाएँगी। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पर क्या आपका लिखा हुआ वाला M L three T power T की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस की टू।
तो क्या बन जाएगा बच्चों आपका यहाँ पे देखिएगा, m की पावर माइनस के वन, एल की पावर माइनस के थ्री, टी की पावर प्लस थ्री, ए की पावर प्लस टू, ये विमा आपकी निकल के आ जाएगी। सॉल्व कर सकते हैं बच्चों आप, देखिएगा इसको, ठीक है। तो विशिष्ट चालकता आपके समझ में आ चुकी होगी आपके कि विशिष्ट चालकता क्या होगी, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं, ठीक है। अब इसी से रिलेटिव आपका एक टॉपिक आता है आपका बोर्ड के एग्जाम में। क्या टॉपिक आता है बच्चों आपका, हेडिंग आता है आपका विशिष्ट चालकता तथा धारा घनत्व में संबंध बताना है। हेडिंग जाता है बच्चों आपका विशिष्ट चालकता तथा धारा घनत्व में संबंध। तो जब संबंध के बारे में बात आएगी बच्चों, तो अभी आपको बताया गया है कि विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि सिग्मा बराबर आपका वन अपॉन रो हो जाएगा। और अभी आपको बताया गया कि जो रो होता है, जो रो होता है वो ई अपॉन जे होता है, ठीक है। तो इस वैल्यू को जब यहाँ रखा जाएगा तो वैल्यू हो जाएगी उल्टी, यानी कि जे चला जाएगा ऊपर और ई आ जाएगा आपका नीचे, ठीक है। तो यहाँ से जे बराबर का चला सिग्मा इंटू ई आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपसे इसको कोई वेक्टर रूप में कह दे कि वेक्टर रूप में लिखिए, तो वेक्टर रूप में चला जाएगा आपका वेक्टर जे सिग्मा के ऊपर वेक्टर, और सॉरी सिग्मा के ऊपर वेक्टर नहीं जाएगा आपका, वेक्टर जाएगा आपका ई के ऊपर, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपके? तो एक तो हमारा देखिए विशिष्ट चालकता था धारा घनत्व में संबंध, तो विशिष्ट चालकता जे और धारा घनत्व आपका क्या आ गया यहां पर आ गया ना, ये जे, जे आपका आ गया ना, जे तो धारा घनत्व आपका, और सिग्मा आपका विशिष्ट चालकता हो गया, तो उसमें संबंध आ गया आपका, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और ये जो वेक्टर रूप है इसको बोलते हैं बच्चों, इसको कहते हैं ओम के नियम का सदिश रूप कहते हैं। ओम के नियम का इसको सदिश रूप भी कहते हैं, ठीक है। यहां तक बात आपके क्लियर हो गई होगी। चलिए अब इसके बाद में हमारा अगला हेडिंग चलता है आपका कि विशिष्ट प्रतिरोध हो या प्रतिरोध हो पर ताप पर निर्भरता, ठीक है। तो देखिए ताप पर निर्भरता कैसे रहती है उसकी, <clears throat> क्या जाएगा बच्चों आपका हेडिंग, हम यहाँ पे कह सकते हैं कि या तो प्रतिरोध कह दें या प्रतिरोधकता कह दें, पर ताप की निर्भरता या ताप पर निर्भरता, प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की की ताप पर निर्भरता, ठीक है। तो देखिए ताप पर कैसे निर्भर करता है। जैसे जैसे हम किसी धातु का ताप बढ़ाते हैं तो उसमें कंपनों के आयाम भी बढ़ने लगते हैं। जैसे जैसे कंपनों के आयाम बढ़ेंगे, हम सिंपली इस बात को जानते हैं कि यदि आप ताप बढ़ाते हैं तो उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है। यदि आप ताप घटाते हैं किसी धातु का, किसी चालक का, ठीक है, किसी चालक का ताप घटाते हैं तो उसका प्रतिरोध भी कम हो जाता है। क्यों ऐसा क्यों होता है कि जब हम किसी चालक का ताप बढ़ाते हैं, ठीक है, या किसी धातु का ताप बढ़ाते हैं, जितने भी मेटल्स आपके होते हैं, जब उनका ताप बढ़ाया जाता है बच्चों, तो होता क्या है कि उसमें कंपनों का आयाम बढ़ने लगता है, ठीक है। और जैसे जैसे कंपनों का आयाम बढ़ने लगता है तो उसमें होना क्या है कि उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जो आयंस होते हैं, उनके टक्करों के बढ़ने की संभावना भी अधिक होती चली जाती है, जिससे इलेक्ट्रॉन्स मूवमेंट ज्यादा करेंगे, ठीक है। तो जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स मूवमेंट करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर कह सकते हैं कि प्रतिरोध भी उतना अधिक हो जाता है या प्रतिरोधकता भी उतनी अधिक हो जाती है। क्यों? क्योंकि अभी आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है यहाँ पे, रो बराबर R into A upon L. यदि किसी चालक तार का एरिया और लेंथ को कांस्टेंट मान लिया जाए तो सीधा सीधा हम यहाँ पर कह सकते हैं ना कि आर के इक्वल होगा यहाँ पर ये। तो जैसे आपका आर बढ़ेगा वैसे ही आपका रो बढ़ जाएगा, जैसे आपका रो घटेगा वैसे आपका आर घट जाएगा, ठीक है। तो उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये कह सकते हैं। तो नॉर्मली आपका क्या होगा बच्चों कि जितने भी आपकी धातु होती है कि इन सभी का ताप बढ़ाने पर इनका प्रतिरोध बढ़ जाता है और ताप घटाने पर प्रतिरोध का मान घट जाता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है, इसको बहुत अच्छे से याद कर लेना आप कि प्रतिरोध धातुओं के लिए ताप बढ़ाने पर बढ़ जाता है और ताप घटाने पर धातुओं के लिए इसका प्रतिरोध घट जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, मान लेते हैं हम कि माना हमारे पास में दो प्रतिरोध हैं, माना R1 व R2 दो प्रतिरोध कौन कौन से ताप पर होंगे, T1 डिग्री सेल्सियस तथा तथा T2 डिग्री सेल्सियस पर है, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपके। और यहां पर हमें क्या बताना है कि जो T2 डिग्री सेल्सियस होगा, यानी कि T2 जो ताप होगा आपका T1 से ज्यादा होगा, तब उस केस में अगर हमको R2 निकालना हो तो हमारा फॉर्मूला जाता है बच्चों R2 बराबर R1 into one plus alpha T two minus के T1, ठीक है। जहां पर जो आपका अल्फा होता है इसको बोलते हैं ताप प्रसार गुणांक, ठीक है, ताप प्रसार गुणांक, ठीक। तो अगर यहां से अल्फा की वैल्यू आपको निकालनी है, इक्वेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस इक्वेशन को एक मान के चल लेंगे आप यहाँ पर। तो अगर आपको अल्फा का मान यहाँ से निकालना हो कि अल्फा की वैल्यू कितनी बनती है तो आर की गुना कीजिएगा अंदर, तो R2 बराबर कितना चला जाएगा R1 प्लस के अल्फा R1 टी टू माइनस के टी वन, ठीक है। अब यहाँ से देखें तो ये are to one जो है इधर आके माइनस हो जाएगा, तो आपका बन जाएगा अल्फा बराबर आर टू माइनस के आर वन अपॉन में आर वन इंटू में टी टू माइनस के टी वन, ठीक है। यहां से आपका ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपके? इसे क्वेश्चन नंबर दो मान लेंगे। अब इसी पर अगर आप देखते हैं आगे चल के तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यदि यदि हम यहाँ पर एक तो कह सकते हैं ना कि अल्फा की वैल्यू डिपेंड करती है पर ताप पर, ठीक। दूसरा यदि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि माना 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 जीरो डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध आपका आर जीरो व टी डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध आपका आर टी हो, तब वैल्यू क्या बन जाती है आपकी आर टी बराबर R zero into one plus alpha T. अब अल्फा टी क्यों आया? चूंकि अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे टी वन की वैल्यू जब हम जीरो रखेंगे तो यहाँ से खत्म हो जाएगा, टी टू की जगह केवल टी रखा जाएगा, ठीक है। तो उस केस में यहाँ से अगर आपको अल्फा निकालना हो तो क्या वैल्यू निकल कर आएगी आपकी आर टी माइनस के आर टी माइनस के आर जीरो अपॉन में क्या जाएगा आपका, क्या जाएगा बच्चों आपको यहाँ पे आर जीरो टी चला जाएगा, ठीक है। चूंकि जब इसके अंदर गुना करेंगे प्लस यहाँ जाएगा तो केवल आपका आर जीरो टी चला जाएगा, तो यहाँ से आप अल्फा को निकाल पाएंगे। बात समझ में आ पा रही है आपके बच्चों? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी, ठीक है। तो अब यहां से आपको बात क्लियर हो पा रही होगी कि यदि किसी धातु का ताप बढ़ाया जाता है, किसी चालक का ताप बढ़ाया जाता है तो उसका प्रतिरोध की वैल्यू बढ़ जाती है। कैसे बढ़ जाती है अभी यहाँ पे देख लेते हैं कि जितनी भी आपकी धातु होती है सभी के लिए हम यहाँ पर कह सकते हैं, हम यहाँ पर कह सकते हैं कि धातुओं के लिए, धातुओं के लिए एक तो अल्फा का मान, धातुओं के लिए अल्फा का मान कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता, और इसकी जो वैल्यू होती है वन बाई दो सौ तिहत्तर होती है। तो इसे समीकरण नंबर कहाँ रखे हैं हम यहाँ पर देख लेते हैं, अगर समीकरण नंबर तीन में रख देते हैं, समीकरण तीन में, तीन ये रहा आपका, ठीक है। तो जैसे समीकरण नंबर तीन में रखेंगे तो वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी आर टी बराबर R zero into one plus alpha की वैल्यू वन अपॉन दो सौ तिहत्तर और यहाँ पे टी चला जाएगा, ठीक है। अब एलसीएम लेके चलेंगे तो यहाँ पे जाएगा आर टी बराबर आर ज़ीरो दो सौ तिहत्तर प्लस के टी अपॉन में दो सौ तिहत्तर, ठीक है। आप जानते होंगे कि यदि किसी डिग्री सेल्सियस में दो सौ तिहत्तर को ऐड कर दिया जाता है तो वो ताप आपका केल्विन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, परम ताप जिसको हम यहाँ पर कह के चलते हैं, तो आर ज़ीरो अपॉन में दो सौ तिहत्तर बन जाएगा कैपिटल टी वाला, ठीक है। अब आर ज़ीरो अपॉन दो सौ तिहत्तर को कांस्टेंट मान लें तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि आर टी प्रोपोर्शनल हो जाएगा टी के, टी यानी कि ताप, परम ताप, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से बहुत अच्छी तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा कि किसी भी चालक तार का प्रतिरोध जो होता है ताप के समानुपाती होता है। ताप बढ़ाएँगे तो प्रतिरोध की वैल्यू बढ़ जाती है, ताप को घटाएँगे तो प्रतिरोध का मान घट जाता है। जैसे प्रतिरोध बढ़ेगा, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला आया था अभी निकल के आपको बताया था कि रो बराबर आपका था आपका आर इंटू में ए अपॉन एल, तो अगर आपका आर बढ़ गया, जैसे हम कह रहे हैं यहाँ पर कि ताप को बढ़ाया आपने, ठीक है, ताप को बढ़ाया आपने तो आपका प्रतिरोध बढ़ा, प्रतिरोध बढ़ गया आपका यहाँ पर, तो हम कह सकते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ जाएगा, प्रतिरोधकता बढ़ जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जितनी भी धातुएँ होंगी आपकी, उनका ताप बढ़ाने प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है और प्रतिरोधकता भी बढ़ जाती है, ठीक है। ये बात आपके बच्चों समझ में आ रही होगी। तो ये हो गया आपका प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता, ठीक है। दूसरा आपको ये याद रखना है बच्चों कि अर्धचालक जितने पदार्थ हैं आपके, अर्धचालक जैसे लाइक आपका सिलिकॉन, जर्मेनियम, इनके लिए अल्फा का मान ऋणात्मक होता है, अल्फा का मान ऋणात्मक होता है, इसलिए ताप बढ़ाने पर इनका प्रतिरोध का मान घट जाता है और प्रतिरोधकता भी घट जाती है, ठीक है। बात समझ में आ गया आपके लिए कि अर्धचालक जितने पदार्थ आपके हैं लाइक जर्मेनियम, लाइक सिलिकॉन, इनके लिए अल्फा का मान नेगेटिव होता है और नेगेटिव होने की वजह से, नेगेटिव होने की वजह से इनका ताप बढ़ाने पर, इनका ताप बढ़ाने पर क्या होता है बच्चों, इनका ताप बढ़ाने पर इनका प्रतिरोध का मान घट जाता है। किसका? अर्धचालक का, ठीक है। आप इस बात को याद रखेंगे यहाँ पे, अर्धचालक के लिए अल्फा ऋणात्मक, ऋणात्मक होता है, इसलिए, इसलिए ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध या प्रतिरोधकता घट जाती है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आप इसको बहुत ध्यान से समझ लेना, ठीक है, कि अर्धचालक के लिए, अर्धचालक के लिए अल्फा नेगेटिव होता है, ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध या प्रतिरोधिता घट जाती है, जबकि धातुओं के लिए वैल्यू इसकी क्या हो जाती है बच्चों, ताप बढ़ाने पर बढ़ जाती है, ठीक है। यहां तक बात बच्चों आपके समझ में आ चुकी होगी। दूसरा आपको एक बात याद रखनी है आपको यहाँ पे, जो बच्चों हमने ओम का नियम यहाँ पढ़ा था, यहाँ पर अगर इसमें आपसे बोला जाए, इसमें अगर यहाँ पे ध्यान से देखें, यदि वी और आई के बीच में एक अगर हम ग्राफ को खींचते हैं, ठीक है, यदि हम मान के चलें कि यहाँ पर आपका आई होगा, यहाँ पर आपका वी होगा, ठीक है, तो वी और आई के बीच में अगर हम ग्राफ को खींचते हैं तो बच्चों हमें यहाँ पर जो ग्राफ मिलेगा आपको वो एक सरल रेखा मिलेगी, सीधी रेखा, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपके? यहाँ पे ये V प्रोपोर्शनल I के लिए होता है और सभी धातुओं के लिए होगा, ठीक है। तो हमें क्या मिलता है यहाँ पे, वी आई ग्राफ में हमें एक सरल रेखा प्राप्त होती है, ठीक है। ये बात आपके बच्चों समझ में आ चुकी होगी। चलिए, अगर ये बात आपके बच्चों समझ में आ चुकी है तो आगे चल लेते हैं। अभी यहाँ पर आप चलिए, अगर ये बात आपके समझ में आ गई है यहाँ पे, तो इसके आगे अगर हम चल लेते हैं, <clears throat> इसके आगे चलते हैं बच्चों, तो हमारा जो टॉपिक जाएगा बच्चों आपका अगला, वो जाता है आपका वैद्युत ऊर्जा, ठीक है। वैद्युत ऊर्जा जाएगा आपका कि यदि किसी चालक तार में आवेश को प्रवाहित करते हैं तो बैटरी द्वारा कितना कार्य किया जाएगा, कितनी उसको ऊर्जा दी जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा वैद्युत ऊर्जा के लिए कि जब हम किसी चालक तार को, किसी चालक तार के सिरों को बैटरी के ध्रुवों से जोड़ देते हैं तो बैटरी से धारा बहने लगती है, ठीक है। बैटरी से धारा, बैटरी कह सकते हैं यहाँ पे, सेल कह सकते हैं, ठीक है, से धारा बहने लगती है। तो सेल द्वारा जो आवेश दिया जाता है उसको, चूंकि धारा जो होती है वो आवेश प्रवाह की दर होती है, आवेश बहेगा तो धारा बहेगी, ठीक है, आवेश प्रवाह की दर को ही तो धारा कहते हैं। तो मान लेते हैं कि किसी चालक तार द्वारा या किसी चालक तार में स्मॉल क्यू आवेश स्मॉल टी समय तक बहता है तो उसमें कितनी ऊर्जा बैटरी द्वारा दी जाती है, तो उसके लिए फॉर्मूला बाहर जाएगा, आपको याद होगा V बराबर W अपॉन क्यू एक फॉर्मूला निकल कर आया था। यहाँ से W की वैल्यू अगर निकाली जाती है तो क्या निकल कर आपकी आ जाएगी, V इंटू क्यू। बात समझ में आ रही है आपके? तो यही आपकी क्या होगी, वैद्युत ऊर्जा हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि यदि किसी चालक तार के सिरों को बैटरी के ध्रुवों से जोड़ा जाता है तो बैटरी से जो आवेश प्रवाहित होगा तो बैटरी द्वारा आवेश प्रवाहित करने में किया गया कार्य ही ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि उसके द्वारा दी गई ऊर्जा कितनी होगी या वह ऊर्जा कितनी होगी, W बराबर V इंटू क्यू हो जाएगी।
बात समझ में आ पा रही है बच्चों आपके यहाँ तक? कितनी ऊर्जा हो जाएगी? W बराबर V इंटू क्यू, ठीक है। और ओम के नियम से आप जानते होंगे कि जो V होता है आपका उसकी वैल्यू जाती है I R, ठीक है, और जो Q होता है आपका वो हो जाएगा आपका I T, ठीक है। ये दो बातें आप जानते होंगे। तो यहां से इन वैल्यू को इसमें रखा जाएगा, वैल्यू रख देने से हमारे कुछ फॉर्मूले बदल जाएंगे। कैसे बदलेंगे देखिए आप यहाँ पर, यदि आप यहाँ पर V की जगह I R रख देते हैं तो वैल्यू क्या बन जाती है आपकी, I R into Q, ठीक है। तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा W बराबर I, एक तो पहले आप इसको कन्वर्ट करें यहाँ पे, सबसे पहले तो आप इसको वैल्यू रखेंगे Q की, तो क्या बन जाएगा आपका Q I T, तो यहाँ से आपका जाएगा W बराबर वी आई टी बन जाएगा। पहला फॉर्मूला तो आपका यहाँ से आ गया। दूसरा अब V की जगह भी रख दीजिए, तो W बराबर जब आप यहाँ रखेंगे इस V के स्थान पे I R into में I, I R into में I T, तो आपका बन जाएगा W बराबर आई स्क्वायर आर टी बन जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद में यहां से अगर हम I की वैल्यू निकालें, यहां से अगर हम I की वैल्यू को निकाल लेते हैं तो I बराबर आपका जाएगा V अपॉन आर. अब यहां पर इसकी जगह I की वैल्यू रखते हैं तो वैल्यू बन जाएगी आपकी W बराबर वी स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर इंटू में आर इंटू में टी, एक आर से आर कैंसिल हो जाएगा तो आपका आ जाएगा वी स्क्वायर अपॉन में आर इंटू में टी आ जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के अगर हम देखते हैं यहाँ पे हमारे ऊर्जा के लिए तीन फॉर्मूले निकल कर जाते हैं, तीन या चार, कौन कौन से निकल कर आएंगे? W बराबर एक तो V इंटू क्यू आ जाएगा, दूसरा आपका वी आई टी आ जाएगा, वी आई टी आ जाएगा, ठीक है, और तीसरा आपका यहाँ पे आपका आ जाएगा आई स्क्वायर आर टी आ जाएगा, और इससे अगला जाएगा आपका वी स्क्वायर अपॉन में आर इंटू में टी, ठीक है। ये हमारे पास में कुछ फॉर्मूले निकल कर आ चुके हैं, सभी का मात्रा क्या होगा बच्चों? जूल, चूंकि ये ऊर्जा होगी, ठीक है। तो यहां तक क्लियर हो गया कि ऊर्जा कैसे आ जाएगी, ठीक। अब इसके बाद में आते हैं हमारा शक्ति के लिए, वैद्युत शक्ति। तो ये बहुत सिंपल है बच्चों, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा वैद्युत शक्ति, शक्ति या सामर्थ्य में इसको कहते हैं, इसको पी से रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी ऊर्जा के व्यय होने की दर को शक्ति कहते हैं, ऊर्जा के व्यय होने की दर, दर यानी कि खर्च होने की दर, ठीक है, कि ऊर्जा हम कितने समय खर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि P बराबर आपका जाएगा W अपॉन में T। ऊर्जा के व्यय होने की दर को ही क्या बोलते हैं बच्चों? शक्ति या सामर्थ्य, ठीक है। इसका क्या मात्रक चला जाएगा?
जूल पर सेकंड, या इसका सीधा सीधा मात्रक चला जाता है बच्चों आपका वाट। ठीक है, बात समझ में आ रही है आपके। अब यहाँ से अगर इसकी यूनिट निकाली जाती है तो यहाँ से इसकी वीमा निकल कर जाएगी, जूल की वीमा हो जाती है आपकी एम एल टू टी की पावर माइनस के टू और सेकंड की हो जाती है टी, तो आपकी वीमा बन जाएगी एम एल टू टी की पावर माइनस के थ्री। ठीक है, यहाँ से भी इसके दो तीन फॉर्मूले बन जाएँगे, कौन से, जो भी आपके यहाँ पर डब्ल्यू के मान निकल कर आए थे बच्चे वाले। अब इस डब्ल्यू के मान में टी से भाग करते चले जाइए, आपके उतने फॉर्मूले बनते चले जाएँगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे उतने फॉर्मूले आपके बनते चले जाएँगे। तो देखिए P बराबर, पहले अगर हम यहाँ पे देख लेते हैं W की वैल्यू है ना, W के मान रखते चले जाएँगे यहाँ पे। तो पहले जैसे हमने रखा यहाँ पे, तो आपका बन जाएगा वी आई टी अपॉन में टी, तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा P बराबर वी आई। ठीक है, दूसरा अगर यहाँ पे देख लेते हैं कि P बराबर I square R T upon में T जाएगा, तो T से T कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा P बराबर आई स्क्वायर आर. ठीक है, उसके बाद अगला देख लेते हैं कि यदि हम P बराबर V square upon R into में T कर दें, अपॉन में T और आएगा, T से T कैंसिल हो जाएगा, तो आपका बच जाएगा P बराबर V स्क्वायर बटे में R। तो यहाँ से हमारे पास तीन फॉर्मूले निकल कर आ चुके हैं। ठीक है, कौन कौन से, P बराबर वी आई, दूसरा आई स्क्वायर आर, तीसरा आपका है वी स्क्वायर बटे में आर। बात समझ में आ पा रही है बच्चों आपके? तो ये बात आपके बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गई होगी कि शक्ति क्या है, सामर्थ्य क्या है। ठीक है, शक्ति क्या है हमारे पास और सामर्थ्य क्या है। ठीक है बच्चों, अब अगर ये बात यहाँ तक आपके क्लियर हो गई है तो अब इस पर रिलेटिव हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे कि क्वेश्चंस कैसे इस पे पूछे जाते हैं। चलिए, जैसे हमारे पास में वाला क्वेश्चन है बच्चों, इंपॉर्टेंट सवाल है आपका ये वाला, 2022 में बोर्ड के एग्जाम में आया था कि विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा एवं मात्रक। तो सबसे पहले तो आप ये बताइए कि विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा और मात्रक क्या जाएगा। तो विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध यानी कि रो पूछ लिया इसने आपसे, रो के बारे में। तो आपको बताया था ना विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है। दो डेफिनेशन आई थी हमारी, एक तो हमारी परिभाषा निकल कर आई थी, अगर आपको याद आ रहा हो, फॉर्मूला हमारा आया था ई अपॉन में, हमारे पास फॉर्मूला निकल कर आया था रो बराबर ई अपॉन जे। एक तो हमने इस फॉर्मूले से बताई थी, दूसरा आपको याद हो रो बराबर हमारे पास आया था आर इंटू में ए अपॉन एल। हमने फिर यहाँ पे इसको मान लिया था, एल ए को एक मान लिया था और एल को एक मान लिया था, तो उसके अकॉर्डिंग बताई थी परिभाषा कि किसी चालक तार का विशिष्ट प्रतिरोध उस प्रतिरोध के बराबर होता है किसके बराबर होता है कि जिस चालक तार की लंबाई एकांक हो और जिस चालक तार के सिरों के बीच भी क्षेत्रफल एकांक को अनुप्रस्थ काट का, ठीक है, उसके बराबर होता है। तो यहां से इसका मात्रक क्या निकल कर आया था, अगर आपके याद आ रहा हो, इसका मात्रक पूछा ना बच्चों यहाँ पे इसका, तो ओम मीटर, ठीक है। अब देखिए सवाल को आप, जो कि सवाल आपका बहुत इंपॉर्टेंट है वाला, ठीक है। तो सवाल में आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, सवाल में कहना चाह रहे हैं कि 20 सेंटीमीटर लंबे तार को खींचकर इसकी लंबाई 25 सेंटीमीटर वृद्धि कर दी जाती है, तो नए तार के प्रतिरोध में प्रतिशत वृद्धि की गणना करने के नया तार में कितने प्रतिशत वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तो प्रतिशत वृद्धि निकालने के लिए बच्चों क्या करना होगा आपको, आपको पहले नया प्रतिरोध निकालना होगा कि नया प्रतिरोध कितना हो गया, ठीक है। तो मान लेते हैं, <clears throat> माना जो भी चालक तार रहा होगा कि एक तो आपको दे रखा है L1 की वैल्यू आपको दे रखी है 20 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस केस में मान लेते हैं कि आपका जो प्रतिरोध होगा R1 की वैल्यू वो R ओम रहा होगा, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न अनुसार वो क्या कह रहा है, प्रश्न अनुसार वो कह रहा है कि यदि L2 को हम यानी कि 25% वृद्धि कर दी जाती है तो लंबाई कितनी हो जाएगी आपकी L2, L2 हो जाएगा आपका L1 plus K L plus K L L one का 25%, ठीक है। तो यहां से देखें L2 कितना निकल कर आ गया आपका, यहाँ पे ये 20 हो जाएगा प्लस 20 गुना 25 बटे में 100 चला जाएगा, 25 चौका 100, 4 से इसको काटेंगे 5 बार कट जाए, 4 5 20, तो आपका L2 चला जाएगा 20 और 5 25, यानी कि 25 सेंटीमीटर की बाद में लंबाई हो जाएगी। तो लंबाई 25 सेंटीमीटर हो जाने पर तो जो नया प्रतिरोध निकल कर आएगा, एक तो आपको पद निकालना है, क्योंकि हमको उसमें प्रतिशत वृद्धि बताने की प्रतिशत वृद्धि कितनी हो जाएगी, ठीक है। ये बात यहाँ पर समझा पा रही होगी आपके। तो जब प्रतिशत वृद्धि आपको निकालनी है तो पहले भी तार वही था, बाद में भी तार वही रहेगा, तार तो वही है ना, लंबाई बढ़ाई है ना खींच की केवल। तो जब लंबाई बढ़ाई गई है तो इसका मतलब उसका जो विशिष्ट प्रतिरोध रहेगा वो वही रहेगा जो पहले था, ठीक है। तो हम जानते हैं, हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो आपका रो जाएगा यहाँ से R into A upon L होता है। तो यहां से बच्चों अगर आप R को निकालते हैं तो वैल्यू क्या निकल कर आ जाएगी आपकी, R बराबर rho into L upon A निकल कर आएगा, ठीक है। अब देखिए पहले चालक तार के लिए, तो यहां पे पहले चालक तार के लिए आर वन जाएगा, रो वन नहीं होगा, रो रो ही रहेगा, और यहां पर ये एल वन हो जाएगा, ए वन हो जाएगा, चूंकि एरिया कुछ और, और रहा होगा उसका, ठीक है। तो इसे इक्वेशन नंबर एक मान के चल लेंगे यहाँ पे। और इसी प्रकार बाद में लंबाई को बढ़ा देने पर, यानी कि लंबाई जब L2 हो जाएगी तब उस केस में रो रो ही रहेगा, L2 हो जाएगा, एरिया A2 हो जाएगा, इसे इक्वेशन नंबर टू मान लेंगे, ठीक है। आपको R2 निकालना है तो आप क्या काम करेंगे यहाँ पे, आप काम कीजिएगा समीकरण दो को भाग कर दीजिए एक से, तो आर टू अपॉन में आर वन चला जाएगा, रो से रो कैंसिल हो जाएगा। पहले हम इसको लिखेंगे एल टू अपॉन में ए टू इंटू में ये वैल्यू उल्ट हो जाएगी। जब ये वैल्यू उल्ट हो जाएगी तो उसका मतलब क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे ए वन अपॉन में एल वन। तो यहाँ से देखें आर टू अपॉन में आर वन बराबर आपका जाएगा बच्चों एल टू अपॉन में एल वन इंटू में A one upon A two आ जाएगा। ठीक है, इसे क्वेश्चन नंबर तीन मान लेना। अब उसके बाद में बच्चों आपको करना क्या है, उसके बाद में बच्चों आपको करना क्या है, उसके बाद में बच्चों हम यहाँ पर लेके चलेंगे। हमने अब यहाँ पर आपको लंबाई दे रखी है, एरिया के बारे में कहीं कोई डिस्कशन आपसे नहीं किया गया, आपको बताया भी नहीं गया कि पहले एरिया कितना था बाद में एरिया कितना हो गया। तो जिसके बारे में आपसे कोई बात नहीं की गई है बच्चों इस क्वेश्चन में, आपको उसको चेंज करना होगा, उसको बदलना होगा। तो उसको कैसे बदला जाएगा, क्योंकि आयतन नहीं बदलता आपका, ठीक है, जब आपका आयतन नहीं बदलता है तो उस केस में आपको करना क्या होगा बच्चों, उस केस में आपको करना क्या होगा, तार को देखिए, तार को खींचने से पहले का आयतन बराबर आपका होगा तार को खींचने के बाद का आयतन। ठीक है, खींचने के, तार को खींचने के बाद का आयतन, दोनों वैल्यू बराबर रहेंगी। ठीक है, तो पहले क्या था इसका एरिया, एरिया था ए वन, लंबाई कितनी थी एल वन, बाद में एरिया कितना हो गया ए टू, लंबाई कितनी हो जाएगी एल टू, ये दोनों वैल्यू बराबर रहेंगी। अब यहाँ से इसके अकॉर्डिंग आप वैल्यू को चेंज कर लेना, तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका ए वन अपॉन में ए टू बराबर आपका जाएगा एल टू अपॉन में एल वन, ये देख रहे हैं ना आप, और ये वैल्यू आपकी बिल्कुल सेम जा रही है। ठीक है, ये वैल्यू आपकी बिल्कुल सेम जा रही है। तो इस वैल्यू को कहाँ रखेंगे, इस इसे बॉक्स में बंद कर लिए क्या, समीकरण कहाँ रखा जाएगा तीन में। जैसे समीकरण तीन में रखेंगे तो वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी, आर टू अपॉन में आर वन बराबर L two upon L one into में L two upon L one. तो आपका बन जाएगा फॉर्मूला आर टू अपॉन में आर वन बराबर एल टू अपॉन में एल एल वन का स्क्वायर। ठीक है, इसे क्वेश्चन नंबर चार मान लेंगे। बात समझ में आ पा रही है बच्चों आपके। अब इसमें इस वैल्यू को रखा जाएगा, तो जब वैल्यू आपकी रखी जाएगी ये वाली आपकी, तो इसमें मान रखने पे देखिए क्या हो रहा है आपका, देखिए जब मान रखते हैं यहाँ पे तो वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी, आर टू हमको पता नहीं है, आर वन हमने आर मान रखा है, एल टू की वैल्यू कितनी जाइए गई है आपकी 25 सेंटीमीटर, ठीक है, और एल वन की वैल्यू कितनी है आपकी 20 सेंटीमीटर, ठीक है, का स्क्वायर करेंगे। अब इसको वैल्यू को 5 से काटा जाएगा, तो 5 से काटेंगे तो पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है। तो जब ये वैल्यू आपके समझ में आ रही होगी यहाँ पे, तो उसके बाद देखिए कि वैल्यू क्या बन जाती है, आर टू अपॉन में आर, इसका स्क्वायर करेंगे तो एक सौ पच्चीस, सॉरी पच्चीस जाएगा बस आपका यहाँ पर ये वाला, पाँच का वर्ग, पाँच का वर्ग पच्चीस हो जाएगा ना, पच्चीस बटे और चार का सोलह। तो यहां से मुझे बताइए कि are to की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, are to बराबर आपका जाएगा, आर वहां चला जाएगा तो पच्चीस बटे सोलह आर आ गया। बात समझ में आ चुकी है आपके, लेकिन हमें आंसर ये नहीं देना, हमें बताना है कि कितने प्रतिशत उसके प्रतिरोध में वृद्धि हो जाएगी। तो जब हमको प्रतिशत वृद्धि बतानी है आपको उसमें, तो प्रतिशत वृद्धि बताने के लिए आपको करना क्या होगा आपको, तो आप देखिएगा, अब इसको आगे करेंगे तो प्रतिशत वृद्धि बताने के लिए आपको करना होगा आपको कि बाद में, पहले तो निकालिए अंतर कितना है कि बाद में कितना था पहले कितना था, और पहले से भाग करके इंटू हंड्रेड कर देना आप, तो आपको प्रतिशत वृद्धि निकल कर जाएगी, ठीक है। तो ध्यान दें आप, बाद में कितना है आपका पच्चीस बटे सोलह आर, ठीक है। आर वन की वैल्यू कितनी थी हमने मान रखी है बच्चों, अगर आपको याद हो, हमने ये आर माना है ना वाला, तो अब ध्यान देंगे आप इसको, जब आर वैल्यू मान रखी हमने यहाँ पे इसकी, तो आर आ गया, पॉन में पहले कितना गया आर, इंटू में हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो पच्चीस आर माइनस के सोलह आर अपॉन में चला जाएगा सोलह आर, ठीक है, इंटू में हंड्रेड चला गया। अब पच्चीस में से सोलह गए तो कितने बचे, नौ आर बटे में सोलह आर, आर से आर कैंसिल हो गया, इंटू में हंड्रेड चला गया, ठीक है। अब यहां तक बात क्लियर हो पा रही है आपके, अगर यहां तक बात क्लियर हो पा रही है आपके, तो नौ गुना सोलह गुना हंड्रेड, तो चार से इसको काट देंगे, चार चौक सोलह और पच्चीस चौका, तो पच्चीस निम्मा कितना हो गया बच्चों आपका, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस बटे में चार चला गया। तो अब इसको भाग किया जाएगा, तो इसको भाग करेंगे तो बताओ कितनी वैल्यू निकल के आ जाएगी आपकी, कितनी वैल्यू निकल गई, चार पंजे बीस, ठीक है, कितना बचा, दो बचा, इसमें चला गया, चार छिक्का चौबीस, कितने बचे, एक बचा, चार दूनी आठ, दो बचे, चार पंजे बीस, तो six point five sorry five six point two five percent इतने प्रतिशत की वृद्धि उसमें हो जाएगी। यहां तक बात आपके बच्चों समझ में आ पा रही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का इसका आंसर होगा।
<clears throat> ठीक है, आपके बात के लिए हो पा रही होगी यहाँ तक तो नो डाउट। चलिए बच्चों अगला सवाल देख लेते हैं। अब अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल कहता है वैद्युत चालकता की परिभाषा। वैद्युत चालकता क्या होगी कि वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को वैद्युत चालकता कहते हैं। ठीक है, वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को वैद्युत चालकता कहते हैं। ठीक है, अब एक चालक पदार्थ के लिए विद्युत चालकता, विद्युत चालकता यानी कि आपको सिग्मा निकालना है, एक तरीके से आपको सिग्मा निकालना होगा यहाँ पे कि सिग्मा की वैल्यू कितनी होगी आपकी यहाँ पे, जिसकी लंबाई तीन मीटर, लंबाई यानी कि एल आपको दे दिया तीन मीटर, ठीक है, परिचित क्षेत्रफल आपको ए दे दिया zero point zero two millimetre square. तो पहले इसको कन्वर्ट कर लीजिए zero point zero two into ten की पावर माइनस के सिक्स मीटर स्क्वायर चला जाएगा, क्योंकि मिलीमीटर है ना, और एक मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए माइनस तीन से गुना करते हैं, तो यहाँ पे मीटर स्क्वायर के लिए कितना जाएगा, माइनस के सिक्स जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद में बच्चों यहाँ पे दे रखा प्रतिरोध, यानी कि आपको दे दिया आर, आर की वैल्यू कितनी है, दो ओम है। ठीक है, अब आपको बताना है विद्युत चालकता, एक चालक पदार्थ की विद्युत चालकता, तो कैसे बताएंगे कितनी इसकी वैल्यू होगी। ठीक है, तो उसके लिए आपको याद होगा आपके फॉर्मूला हमारा आया था निकल के, सिग्मा बराबर वन अपॉन रो निकल कर आया था। ठीक है, अब रो की वैल्यू क्या आती है बच्चों, अगर आपके याद आ रही हो, रो जो हमारा निकल कर आया था वो R into A upon L निकल कर आया था। ठीक है, तो जैसे इस वैल्यू को यहां पर रखा जाएगा, जैसे इस वैल्यू को यहां पर रखा जाएगा तो उस केस में क्या होगा, सिग्मा बराबर, अब देखिए एल चला जाएगा ऊपर और आर इंटू ए जाएगा नीचे, तो सिग्मा बराबर देखिएगा एल की वैल्यू कितनी है तीन, आर की वैल्यू कितनी है दो, और ए का मान कितना है zero point zero two into ten की पावर माइनस के सिक्स है। यहां से पॉइंट आगे ऊपर दो जीरो चली जाएंगी, तो सिग्मा बराबर कितना आ गया तीन गुना सौ गुना दस की पावर प्लस के सिक्स, ऊपर जाके प्लस हो जाएगा और दो दूनी चार हो जाएगा। ठीक है, यहां तक बात समझ आ पा रही है आपके, कोई दिक्कत यहाँ पे? अगर यहां तक बात समझ में आ पा रही है आपके, तो या तो हम इसको इससे भाग कर सकते हैं। ठीक है, जब इससे इसको भाग करेंगे आप तो देखिए वैल्यू क्या बन जाती है आपकी, पच्चीस चौका, सॉरी चार पंजे है ना, या पच्चीस आ जाएगा आपका, पच्चीस चौका सौ हो जाएगा ना, तो पच्चीस बार कट जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर, तो पचहत्तर गुना दस की पावर सिक्स आ जाएगा, और इसको लिख सकते हैं सिग्मा बराबर seven point five into ten की पावर प्लस के सेवन। ठीक है, ये बात समझ में आ पा रही है आपके, इसका मात्रा हो जाएगा ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। ठीक है, ये इसका आंसर आ जाएगा। बात समझ आ रही है? परिभाषा आपके याद होगी होगी कि विशिष्ट चालकता के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं, ठीक है। या वैद्युत चालकता अगर आपसे पूछी जाती है तो हम कह सकते हैं कि वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को वैद्युत चालकता कहते हैं, ठीक है। यहां तक बात क्लियर होगी होगी। इसका आंसर में आ गया सेवन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर प्लस के सेवन, ठीक। अब इसके बाद अगला सवाल देखेंगे। अगले सवाल में सी सेम बच्चों यही सवाल है जो अभी हमने किया था, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, पंद्रह में सोलह में दो बार सवाल आपका ये बोर्ड के एग्जाम में आया हुआ है। ये कहता है कि आठ ओम के मोटे तार को, यानी कि आर वन की वैल्यू यहाँ पे अगर हम मान के चलते हैं आपसे कि कितनी वैल्यू होगी, आर वन आपको दे रखा है आठ ओम के तार को खींचकर इसकी लंबाई दुगनी कर दी जाए, दो गुनी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा कि एल वन को हम एल मान लेते हैं, ठीक है। और प्रश्न अनुसार वो कहता है कि यदि लंबाई को ट्वेल्व कर दिया जाता है तो नया प्रतिरोध कितना होगा, नया प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है। तो कैसे बताएंगे, वैसे तो इसका एक शॉर्ट फॉर्मूला होगा, अभी हम उसको बताएंगे आपको कि शॉर्ट फॉर्मूला क्या होगा आपका। आपको याद रखना है कि अगर कहीं लंबाई के बारे में बात की जाती है तो R new resistance into N square into R old आपको कर देना है। मतलब एन स्क्वायर क्या होगा कि कितने गुना आपने किया। जैसे इसका आंसर मैं आपको बताऊं कितना आएगा निकल के अभी आपका हमारा, कि कितना कह रहा है दुगना करने के लिए, यानी दो का वर्ग कर देना है आपको। और पहला कितना है आपका आठ ओम है, ठीक है। तो दो का वर्ग कितना हो गया, चार हो गया। यहाँ पे कितना है आठ, आठ चौक बत्तीस, तो इसका मतलब हो गया इसका जो आंसर आएगा वो बत्तीस ओम आएगा। लेकिन इसको ये शॉर्ट जो है आपका वो एक नंबर के लिए एमसीक्यू के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन दो नंबर में आता है आपको तो इसको सॉल्व करके दिखाना होगा। कैसे करके दिखाएंगे, पहला आप इस वैल्यू को नोट कर लेंगे ऐसे, <coughs> ठीक है। उसके बाद हमारा फॉर्मूला जाएगा आर वन बराबर rho into A one sorry L one जाएगा, एल वन अपॉन में ए वन, ठीक है। इसे इक्वेशन नंबर एक मान लेंगे। और are to बराबर आपका चला जाएगा रो इंटू में एल टू अपॉन में ए टू चला जाएगा, ठीक है। इसे इक्वेशन नंबर दो मान लेंगे, ठीक। अब यहाँ पे इसको डिवाइड किया जाएगा तो समीकरण दो को डिवाइड कर देंगे एक से, तो आपका बन जाएगा are to बटे में आर वन, रो से रो कैंसिल हो जाएगा आपका, एल टू अपॉन में एल वन इंटू में ए, नहीं नहीं गलत हो गया आपका यहाँ पे ये वाला, यहाँ पे आपका ए टू जाएगा और ऊपर जाएगा आपका यहाँ पे ए वन अपॉन में एल वन, ठीक है। तो यहां से इसको थोड़ा सही कर लेते हैं, are two upon में आर वन बराबर आपका जाएगा एल टू अपॉन में एल वन इंटू में ए वन अपॉन में ए टू। इसे क्वेश्चन नंबर तीन मान लिया था आपने। अगर याद हो आपके तो समीकरण नंबर एक चार आई थी अभी हमारे पिछले क्वेश्चन में, ये समीकरण नंबर चार हमने मान ली थी ये वाली, तो इसमें A one upon A two बराबर आपका आ गया था L two upon L one. तो जब हमने वैल्यू रखी थी तो आपके समीकरण नंबर जो चार थी ये वाली, इसको आप डायरेक्ट याद रखें कि R two upon R one बराबर एल टू बटे एल वन का होल स्क्वायर है ना। तो इस फॉर्मूले से अगर हम यहाँ पे करते हैं तो जब इसको कन्वर्ट किया जाएगा समीकरण चार से पिछले क्वेश्चन में, तो हम जानते हैं ना बच्चों क्या कि L two upon L one बराबर आपका होता है ए टू बटे में ए वन। क्या होता है बच्चों आपका यहाँ पे A one upon A two, ठीक है। तो इस वैल्यू को जब यहाँ पे बदला जाएगा तो आपका जाएगा आर टू अपॉन में आर वन बराबर एल टू अपॉन में L one into L two upon L one, ठीक है। तो आपका बन जाएगा बच्चों यहाँ पे क्या बन जाएगा आपको यहाँ पे देखिएगा R one sorry R two जाएगा यहाँ पे, R two upon R one बराबर आपका जाएगा एल टू का L two upon L one का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, are to तो हमको निकालना है, आर वन की वैल्यू आठ जाएगी, लंबाई को कितना गया टू एल किया गया और पहले लंबाई कितनी थी एल, यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, are to बराबर कितना जाएगा आठ गुना दो का वर्ग कितना गया चार, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस ओम। बात समझ में आ पा रही है बच्चों आपके? तो ये आपको शॉर्ट फॉर्मूला याद रखना है आपको, R new into sorry is equal to N square into R old, यानी कि पहले कितना प्रतिरोध था वो रखा जाएगा और एन आपका होगा कि कितने गुना उसको किया गया, दुगना किया गया, तीन गुना किया गया। मान लो अगर वो कह दे इस क्वेश्चन में कि तीन गुना लंबाई की गई तो तीन का वर्ग नौ और आठ की गुना करेंगे नौ में, तो आठ नहीं बहत्तर, तो फिर इसका आंसर हो जाएगा बहत्तर ओम, ठीक है। बात समझ आ पा रही बच्चों आपके यहाँ तक? चलिए अगर ये यहाँ तक बात क्लियर हो जाती है तो अब इसके बाद अगला सवाल देखते हैं बच्चों हम यहाँ पे। हमारा अगला सवाल जाता है कि 1000 वाट बाई 250 वोल्ट, 1000 वाट यानी कि ये आपको दे दिया P और ये आपको दे दिया V, तो P कितना दे दिया आपको बच्चों 1000 वाट और V कितना दे दिया बच्चों आपको 250 वोल्ट, ठीक है। तार का प्रतिरोध पूछा है आपसे, क्या पूछ लिया आपसे, R की वैल्यू पूछ ली, ठीक है। तो जब आपसे R की वैल्यू पूछ ली गई है तो बच्चों आपसे कैसे करा जाएगा इस वाले क्वेश्चन को, तो एक फॉर्मूला अगर याद हो आपके तो पीछे हमारा आया था, कौन सा फॉर्मूला आया था देखिए हमारा यहाँ पर फॉर्मूला आया था ना ये वाला, P बराबर वी आई आया था, आई स्क्वायर आर आया था, वी स्क्वायर आर आया था। तो अब यहाँ से हमें जो वैल्यू दे रखी होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ से वो वाला फॉर्मूला चुन लेंगे। तो हमारे पास वहां पर V है, वहां पर P है, वहां पे हमको R निकालना, तो हम ये लगाएंगे P बराबर वी स्क्वायर अपॉन आर। तो देखिएगा कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? P बराबर वी स्क्वायर अपॉन में आर लगाएंगे, ठीक है। अब यहां हमको निकालना आर है, तो वी स्क्वायर अपॉन में बच्चों क्या आएगा? P आएगा। अब इसके मान रखे जाएंगे, तो देखिए मान रखे क्या आ जाएगा आपका, V का मान कितना जाएगा बच्चों आपका 250 गुना 250 बटे में कितना जाएगा 1000, ठीक है, क्लियर हो गया। अब यहां से देखिए बच्चों क्या होगा, दो जीरो काटेंगे तो देखिए पहली जीरो से कैंसिल हो गई, दूसरी जीरो से कैंसिल हो गई, तो क्या बच गया आपका आर बराबर 25 गुना 25 बटे 10, 25 25 कितना हो जाएगा, 25 का वर्ग 625 हो जाएगा ना, तो 625 बटे में 10 जाएगा। और उसके बाद जब इसको सॉल्व करेंगे आगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर बराबर बासठ पॉइंट पांच ओम, ठीक है। ये इसका बच्चों आंसर आ गया, आ गया है, ठीक है। बोर्ड के क्वेश्चंस आपके वाले हैं, इन क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से आपको देखना है बच्चों। आज के लिए फिलहाल हमारा इतना ही, मिलते हैं बच्चों आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए धन्यवाद। इन चीजों को आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, बहुत अच्छे तरीके से इनको याद करना है। इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका चल रहा है ये वाला, ठीक है। घर पे रहें, स्वस्थ रहें, हैप्पी लर्निंग, धन्यवाद।